आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Indian air force X Y group के बारे में। यहाँ पर अमन का कमेंट आप देख सकते हो। अमन ने पूछा कि सर अब जो एग्जाम डेट आएगी उसका एडमिट कार्ड क्या फिर से आएगा? तो देखिए गाइस, अमन का पूछना है यहाँ पर कि जो आपका न्यू एग्जाम होगा, हालांकि आप सभी को पता है अभी एयरफोर्स ने जारी किया कि आपका एग्जाम कब होगा, तो क्या उसके एडमिट कार्ड फिर से आएंगे या फिर पुराने वालों से ही काम चल जाएगा। तो आज की इस वीडियो के अंदर आपके इस डाउट को मैं क्लियर करूँगा। एंड इसके साथ ही एग्जाम सेंटर क्या चेंज हो सकते हैं या फिर पुराने वाले ही रहेंगे, तो आज की इस वीडियो के अंदर आपके इस डाउट को भी मैं क्लियर करूंगा। चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उससे पहले आपका मैं थोड़ा सा टाइम लेना चाहूँगा। एंड थोड़े से टाइम के अंदर देखिए आपके लिए इन्फॉर्मेशन की बात है। देखिए आपके ज्ञान की मैं बात कर रहा हूँ, अपना जो सेकंड चैनल है PDF Gyan, उस पर हमने स्टार्ट किया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की सीरीज। तो अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, हो सके तो चैनल पर विजिट ऑन करके ज़रूर से देखिएगा। नाम है PDF Gyan, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस और बात करता हूँ आपके एग्जाम सेंटर के बारे में। तो देखिए गाइस, एग्जाम सेंटर से पहले मैं बात करना चाहूँगा कि आपका जो एडमिट कार्ड के बारे में, जो कि अमन ने पूछा था। देखिए अमन ने पूछा था कि सर अब जो एग्जाम डेट आएगी उसका एडमिट कार्ड फिर से आएगा। तो गाइस मेरा आंसर आप सभी के लिए रहेगा कि जो एग्ज़ाम होगा आपका एयरफोर्स का आने वाले दिनों में, उसके लिए फिर से एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। और ऐसा मेरी तरफ से एक्सपेक्टेशन है 99.99% आपका ऐसा होगा कि आपके न्यू एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे एयरफोर्स की तरफ से। और डेफिनेटली वो एडमिट कार्ड आपको आपकी ईमेल आईडी पर फॉरवर्ड कर दिए जाएंगे। एंड सेकंड, जिस आईडी से आपने फॉर्म अप्लाई किया, जिस ईमेल आईडी से फॉर्म अप्लाई किया है, उसका आईडी एंड पासवर्ड आपके पास होगा। तो आईडी एंड पासवर्ड डाल के आप एयरफोर्स की ऑफिशियल साइट से airman selection dot cadet dot in से डाउनलोड कर सकते हो आपका एडमिट कार्ड। और एडमिट कार्ड नए जारी किए जाएंगे 99.99%। एग्जाम सेंटर चेंज की बात करते हैं, क्या आपका एग्जाम सेंटर चेंज हो सकता है या फिर नहीं होगा। तो गाइस देखिए यहाँ पर एग्जाम सेंटर चेंज होंगे, डेफिनेटली चेंज होंगे, क्योंकि कोविड नाइन्टीन चल रहा है और कोविड नाइन्टीन के चलते उनको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। इससे पहले जो एडमिट कार्ड के अंदर आपके लिए एग्जाम सेंटर दिए गए थे उनके अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम होगी डेफिनेटली, क्योंकि वहाँ पर मेरे को पता है कि कितना कितना कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। तो एग्जाम सेंटर के अंदर कैंडिडेट्स को कम किया जाएगा। इसका मतलब है कि आपके एग्जाम सेंटर बढ़ेंगे एंड एग्जाम सेंटर बढ़ेंगे तो आपका एग्जाम सेंटर चेंज होगा डेफिनेटली, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर ये छोटी सी जानकारी आप सभी के लिए देनी थी। उम्मीद करूंगा आपको समझ में आया होगा। अभी भी आपका कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट करना ना भूलें। और चैनल पर अभी तक विजिट नहीं किया हो तो करके देखो, भी वीडियो चैनल पर अवेलेबल है regarding to navy and air force, ठीक है। तो चैनल पर विजिट करो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो और को सिलेक्ट कर लो ताकि नेक्स्ट वीडियो आते नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए सबसे पहले। हो सके तो सेकंड यूट्यूब चैनल PDF Gyan पर भी विजिट करके जरूर से देख लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।